आसलम अलिकुम, केसें इंगलिश स्कूल एर पक्खो थेके, क्लास फोर एर इंगलिश फार्टुडे क्लासे तमादे शबाइके शुबेच छाओ, शागतम जानाची, I hope you are all fine, alhamdulillah I am also fine, everybody open page 46 of your English for Today book, Today we will read Unit 23, Lesson 1 to 3 and Lesson 4 to 5 Okay student, let's start to read, Write well 1 भाल भावे लेखो एक A. Read and say परो अभं बलो Shehab lives in Dhaka One day he is at home with his mother They are talking, suddenly it starts raining Shehab runs to the window and closes it His mother is very happy Shehab lives in Dhaka Shehab धाकाई बाश करे One day he is at home with his mother एक दिन शे तार माई शाथे बारीते रोय चे They are talking तारा कथा बोल चे? Suddenly it starts raining हटात प्रिष्टी शुरू होलो Shehab runs to the window and closes it Shehab दोरे जानालार काचे जाए एबों ता बन्धो करे दै His mother is very happy तार मार खुब खुशी होन Next day आच्छे Language focus भाशा गतो अलोगपाद B Use of capital letter and full stop Sentences always start with a capital letter बाक्कोशमुह सब्षमाई शुरू होय बड़ो हाते रखोर दिये Names of people and places also start with a capital letter लोगजने नाम एबों स्थान समोह नाम समोह शुरू होय बड़ो हाते रखोर दिये We use the full stop to end statements आमरा बीब्रीती मुलो बाक्कोशमुह सेश करते पुर्णो बिरोती चिन्नो ब्याबहर करी बाक्कोशुरूर प्रथमे आमादेके capital letter दिये शुरू करते हबे ताहोले आमरा sentence शुरूर प्रथमे capital letter एबों सेंटेंस टी 6 होले शेखाने full stop दिये 6 करवो बीशेश-बीशेश खेत्रे जैमोन लोगजने नाम तापर प्लेस नाम शेगुलोर खेत्रे आमरा capital letter बैबहर करवो देखो एखेने एक्जांपले देया छे मयनेम इस मितु, आएम फ्रम धाका आमनाम मितु, आमर बारी धाकाई मयनेम इस मितु ते देखो sentence aट प्रथमे capital letter बैबहर करवो खे एबों नामेर खेत्रे माने मेटिर नाम मितु, मितु नाम तीर खेत्रे capital letter बैबहर करा हो खे आर सैंटिन्स्टी शेषे, फूल स्टोप बशन नो है छे, आबार I am from धाका, धाका एक्टी स्थाने नाम शेखाने कैपिटल लेटर बैभर करा है छे. रीड दा पैरेग्राफ इन आक्टिविटी ए अगेंग, कर्मो तत परोता एर पैरेग्राफ टी माने अनुच्छेत्ती आबार परो, अंडरलाइन दा, कापिटल लेटर्स एन्ड सार्केल दा फूल स्टोप बरो हातेर अखर गुलो के आमरा नीचे दाग देवो माने अंडरल परो, आर्लाइन कोर्वो आर्ल, फूल स्टोप टिए सार्केल कोर्वो माने बृद्वित्तो कर कोर्वो जेकनो सेंटेंसे शुरू ते आमरा शब्षमेय कापिटल लेतर दी शुरू कोरते होय आर सेंटिन्स्टी शेषे मानी स्टेटमेंटी जखन शेषबे शेखाने आमरा पुर्णो बीरोती चीन्नो फूल स्टोप बशाबो Let's start to do it चलो ताहुले शुरू करी शिहाब लिफ्स इन धाका एखाने शिहाबे अन्डालाइन कोर्त अबे कापिटल लेटर आछे धाका एखानों कापिटल लेटर आछे फूल स्टोप आछे एखाने One day he is at home with his mother वाने कापिटल लेटर आछे माधार शेषे फूल स्टोप आछे They are talking देरमोध्ये कापिटल लेटर आछे टॉकिंगे शेषे फूल स्टोप आछे Suddenly it starts raining Suddenly थे कापिटल लेटर आछे रेनी शेषे फूल स्टोप She have runs to the window She have कापिटल लेटर आछे and closes it एखाने फूल स्टोप आछे His mother is very happy He is कापिटल लेटर आछे आर हैपिशे शेषे फूल स्टोप आछे Hope you all understand Next आछे C add capital letters and full stops to the paragraph अनुच्छे ती ते बड़ो हाते रखो शमुहा आभों पुन्नो बीरोती शमुहा जोग करो एखाने एटी एक्सेसाज देया छे paragraph एक्सेसाइज ए पारग्राफ टी आम राइट तू पूर्भो आखों Manik is six years old He has a sister Her name is Mina She is five years old Manik and Mina live in Silat with their parents एखाने कोथाओ capital letter आभों full stop दयानी आम रा एई पारग्राफ टी ते कोथाओ capital letter हवे आभोंकी कोथाओ full stop हवे शेटी कोर्भो आमी देखी दीछी पारग्राफ टी ते कोथाओ capital letter हवे आभोंकोथाओ full stop हवे Manik is six years old Manik is six years old Manik छेले बार बेक्ती नाम ताई एखाने capital letter हवे आर एई सैंटेस्टी शेश्वे छे older मोद्धे Manik is six years old 81 sentence 81 शेशे full stop हवे Manik is six years old एटी एक्ती बाक्को ताई एशेशे पुर्णो बिरोती चीन्नो एखाने बोशे छे Next day He has a sister Here प्रोथो में capital letter हवे He has a sister 80 sentence 80 शेशे full stop हवे छे तार एक्ती बोना छे 80 बाक्को बाक्केर पड़े पुर्णो बिरोती बोशे छे Her name is Mina तान नाम हई Mina Her एखाने capital letter हवे Her name is Mina Mina एक्ती बेक्ती नाम ताई एखाने capital letter बोशे छे एब़ों एई बाक्को टी शेशे full stop बोशे छे She is five years old She A sentence टी प्रोथो में capital letter बोशे छे She is five years old A sentence टी शेशे full stop बोशे छे तार बयोर्ष पांच बाचोर एटी एक्ती sentence तोरी होए छे ताई एख शेशे full stop होए छे मानिक अन्ड मीना लिव इन सिलेट विद देर पैर्ण्स मानिक अब़ों मीना तादेर बाबामार साथे सिलेटे बार्ष करे एटी एक्ती सेंटेंस मानिक अन्ड मीना जेहीतु बेक्तिर बालोकेर नाम शेखेत्रे मानिक अब़ों मीनार मोध्धे अन्ड मीनार बोशे छे सिले एटी स्थाने नाम शेजोन ने एखाने अन्ड मीनार बोशे छे आर एए सेंटेंस टी शेशे full stop बोशे छे आमराब बुश्ते पेरे छी कोथाई capital letter अब़ों full stop बोश बे I hope you all can where are capital letters and full stop now we will read lesson 4 and 5 right well 1 हलभावे लेखो 1 A read and say A परो आबों बोलो एकान एक्टी डायलोग दे आछे शे डायलोग ती आमरा पोर्बो छोबीते दुजोन मेके डायलोग कोरते दैखा जाचे आमरा शीटे आखन पोर्बो Hi, I am Rhea What's your name? Hi, I am Rhea तुमा नाम की I am Shanta I am in class 4 Are you in class 4? I am 44 श्रेन ते पोरी तुम्ही की 44 श्रेन ते पोरो? Yes, I am हैं, I am 44 श्रेन ते पोरी नेक्स्ट ए आछे लैंगुईज फोकास भाषाकोतो आलोगपात बी, use of question mark प्रोष्ण बदोग्चीन ने बैबोहार When we want information, we ask a question जखोन आमरा तोथो जानते चाई, तखोन आमरा प्रोष्ण जिगेश कोरी We use a question mark at the end of these sentences आमरा एशकोल बाक के शेशे प्रोष्ण बदोग्चीन नो बैबोहार कोरी Example हीशब एखने देया छे Do you go to school? तुमिकी बिद्धालोए जाओ, एशेशे दाको, question mark देया छे एखाने प्रोष्ण करा होये छे तुमिकी श्कूले जाओ, शेजुन नो एए बाकपोटी शेशे question mark देया होये छे, माने प्रोष्ण बदोग्चीन नो बैबाहर कोरे होचे Who is your teacher? तुमा शिखके एखाने शेशो, question mark देया छे, 80-80 question Look at activity A again, copy the questions in your exercise book कर्म तत्परता A, आबार देखो प्रोष्णुगलो तुमार अनुशिलन खाताई, copy करो Write the sentences in your exercise book बाक्कोगलो तुमार अनुशिलन खाताई लेखो Add capital letters and question marks बढ़ो हाते रखो समुः, आबोंग प्रोष्ण भुदग चीनने शमुः, जोग करो अनुखाने कोठाउ, capital letter, question mark देया नी, एगलो आमरा बशावोट आमी प्रोथमे एक्सेसेस्टी पोरेदी ची तुमादर के Number one, do you live in राच्छाही? 80-80 question तुम्ही की राश्चा ही ते बास करो 2. Where do you play? तुम्ही को थाए खेलो 3. Is me to your friend? मी तु की तुमार बोंधू 4. How old are you? तुमार बाश कतो 5. Can you use a computer? तुम्ही की computer बैबर कोरते पारो 6. Where are you from? तुमार बारी को थाए एक्षो नम्रा एक्सेस टी एंसर टी देखबो 1. Do you live in राश्चा ही? सेंटेंस टीर प्रोथो में capital letter हबे डूर मोध्धे capital letter हबे D राश्चा ही जेही तु डिस्रिक नेम ताई खने R capital letter हबे तापोर सेंटेंसे 6 question mark बोश बे तुमी की राश्चा ही ते थाको 2. Where do you play? एई सेंटेंसेर प्रोथो में where एर मोध्धे W capital letter हबे एबुं सेंटेंस टीर शेशे question mark हबे तुमी को थाए खेलो Where do you play? 3. Is me too your friend? मी तु की तोमार बोंधू एई सेंटेंस टीर प्रोथो में एजर मोध्धे I capital letter हबे मी ता पार्सन नेम ता आई एखानेओ capital letter हबे एबुं सेंटेंसेर शेशे question mark बोश बे 4. How old are you? तुमार बोश कतो A sentence टी ते How मानि A सेंटेंस टीर मोध्धे A, T, capital letter हबे आर sentence टी शेशे question mark बोश बे 5. Can you use a computer? एए सेंटेंस टीर प्रोथ में Can A, C, capital letter हबे आर sentence शेशे question mark हबे 6. Where are you from? तुमार बारी को थाई A sentence टीर प्रोथ में Where are W, capital letter हबे आर sentence शेशे question mark हबे आशा कोड़ छी तुम्रा सबाई बूस ते पेरे छो Write the exercise in your notebook and learn them all Today's lesson will end here Goodbye today See you in the next class Inshallah Allah Pais All right